Hello everyone, welcome to easy way commerce classes. मैं हूं तबिता और गाइज आज मैं आपकी कंफ्यूजन दूर करने आई हूं जो B.Com और BBA को लेकर है कि मैम हम B.Com करें या BBA करें। तो गाइज इस वीडियो को एंड तक देखना है ताकि आपको आंसर मिल सके कि भाई B.Com करनी चाहिए या BBA। तो सबसे पहले हमें उसके बारे में जानना होगा कि उसमें होता क्या है, राइट। फिर हम जानेंगे कि हमें क्या करना है। और अगर उसके बाद भी गाइज कोई भी आपके डाउट रह जाता है, कोई भी क्वेरी रह जाती है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर आप इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट मुझे मैसेज कर सकते हैं। tabita massey मेरी आईडी है, राइट। सो स्टार्ट करते हैं गाइस B.COM VS BBA। सबसे पहले इनके बारे में जानेंगे, फिर ये देखेंगे कि क्या करना है हमें, राइट। तो सबसे पहले B.Com की फुल फॉर्म क्या होती है? That is bachelor of commerce. BBA की फुल फॉर्म क्या होती है? Bachelor of business administration. तो जब गाइस हम B.Com लेते हैं, जो कि इसका नाम, जैसा मैं हमेशा कहती हूँ, नाम बहुत सारी चीज़ें अपने आप बता देता है। बैचलर ऑफ कॉमर्स में जब हम पढ़ाई करते हैं तो वो कॉमर्स से रिलेटेड हमें पढ़ाई कराई जाती है। यानी कि जब आपने इलेवेंथ में कॉमर्स चूज़ करी थी तो आपको Accounts मिली, आपको इको, बिजनेस, है ना, ये सारे सब्जेक्ट्स मिले, तो उन्हीं की फर्दर आपको और स्टडी कराई जाती है और डीप नॉलेज दी जाती है, जैसे कि Accounts में और किस कितने टाइप के Accounts है, लाइक कॉर्पोरेट Accounts है, कॉस्ट अकाउंट है, तो वो सारी स्टडी हम कॉमर्स में करते हैं। अब बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन जैसा नाम है, इसमें कुछ सब्जेक्ट तो इसके भी आते हैं, राइट, जो कि मैंने खुद भी पढ़ाए हैं, लेकिन उसके अलावा कुछ सब्जेक्ट बिजनेस एडमिन से रिलेटेड होते हैं कि बिजनेस एथिक्स क्या होते हैं, बिजनेस मैनेजमेंट क्या होता है। तो ये जो है आप ये कह सकते हो टारगेट बेस्ड पढ़ाई है, जिसमें आपको बिजनेस से रिलेटेड ही सारी चीज़ें समझाई जाती है, सिखाई जाती है, ठीक है, एम्प्लॉयज़ को कैसे मैनेज किया जाता है, तो वो सारे सब्जेक्ट्स इसमें होते हैं। हु कैन अप्लाई, कौन कौन अप्लाई कर सकता है? सो B.Com को तो कॉमर्स स्टूडेंट अप्लाई करते हैं गाइज, और BBA को कॉमर्स के साथ साथ साइंस और आर्ट्स स्टूडेंट भी अप्लाई करते हैं। तो यानी कि ये यहाँ पर हमें ज़्यादा भीड़ नज़र आती है क्योंकि कोई भी अप्लाई कर सकता है, arts student, commerce student and science student, right. कितना समय लगता है दोनों को करने में? तीन साल लगते हैं गाइज। अगर आप B.Com चूज़ करोगे तीन साल देने हैं, BBA चूज़ करोगे तीन साल देने हैं, दोनों की ही केस में डिग्री आपको मिल जाती है। लेकिन अब जो है वो सेमेस्टर सिस्टम आ गया, लाइक जो पहले था मेरे टाइम में, तब साल में एक बार पेपर होते थे, लेकिन अब आपके सेमेस्टर सिस्टम है, तो यानी कि एक साल में दो बार एग्जाम होते हैं, दो सेमेस्टर होते हैं, और टोटल तीन साल में आपके छः सेमेस्टर होते हैं। कैसे अप्लाई किया जाता है, how? So guys merit based भी होता है, लाइक B.Com में मैंने बहुत कम एंट्रेंस देखा है, मेरिट बेस पर आपकी परसेंटेज बेस पर ही एडमिशन होता है, लेकिन BBA में एंट्रेंस देखा गया है, कई colleges private university entrance base पर ही एडमिशन लेती है।
फीस क्या रहती है? सो फीस गाइज कॉलेज, जैसे कॉलेज टू कॉलेज डिपेंड करता है कि एडमिशन कैसे लिया जाएगा, मतलब इट्स डिपेंड अपॉन कॉलेज कि वो कैसे एडमिशन ले रही है, एंट्रेंस ले रही है या डायरेक्ट एडमिशन ले रही है। इसी तरीके से फीस भी कॉलेज से कॉलेज डिपेंड करती है। अगर आप दिल्ली यूनिवर्सिटी की बात करोगे तो बीकॉम में अराउंड साठ सत्तर अस्सी हज़ार खर्च हो जाते हैं, तीन साल के बता रही हूँ मैं। और BBA में भी इतना ही एक लाख के अंदर अगर हम यहाँ से करते हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी से। लेकिन अगर आप प्राइवेट यूनिवर्सिटी से करते हो तो एक लाख से ज़्यादा का कोर्स हो जाता है, एक लाख से ज़्यादा का दोनों ही केसेस में आपको पड़ जाता है बजट। लेकिन depend upon college to college, कई कॉलेजेस की काफ़ी हाई फीस है, जितना बड़ा नाम है तो उतनी बड़ी आपको फीस भी पे करनी पड़ती है। इसके बाद गाइस आते हैं मेन मुद्दे पर, दैट इज़ द स्कोप, यानी कि किसका ज़्यादा स्कोप है, हम क्या चूज़ करें, बीकॉम या BBA चूज़ करें। सो गाइस बीकॉम और BBA का पहला एक तो मैं आपको क्लियर करूं कि जब भी आप बीकॉम या BBA करके निकलोगे सीधा नौकरी पर, और जब वहाँ का दरवाज़ा खटखटाओगे तो आपको दस से पंद्रह हज़ार की नौकरी मिलेगी, और दस से पंद्रह हज़ार में आज की डेट में कुछ नहीं होता है, राइट। तो यानी कि सिर्फ बीकॉम या BBA कर लेना सफिशिएंट नहीं है आपको, नहीं तो दस से पंद्रह की नौकरी मिलकर उसमें अपने आप को रगड़ना पड़ेगा, ठीक है। अब दूसरा ऑप्शन गाइज आपके सामने क्या है कि बीकॉम या BBA करने के बाद आप फर्दर स्टडी करो। लाइक बीकॉम करने के बाद आप एमकॉम कर सकते हो, एमबीए कर सकते हो, और BBA के बाद तो जनरली सब लोग एमबीए करते हैं पर्टिकुलर स्ट्रीम में कि भाई हमें ह्यूमन रिसोर्स के स्ट्रीम में जाना है, हम लोगों को मार्केटिंग में जाना है, हम लोगों को फाइनेंस में जाना है, सो वो स्ट्रीम चूज़ करते हैं। सो, अब यानी कि दूसरा ऑप्शन आपके पास आ गया कि आप इसके बाद फर्दर स्टडी करो। थर्ड ऑप्शन आपके पास क्या है कि बीकॉम या BBA की जब आपके पास डिग्री आ जाती है, आप गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो मोस्टली मैंने स्टूडेंट्स को देखा है कि वो ग्रेजुएशन इसलिए करते हैं ताकि ग्रेजुएशन के बेस पे गवर्नमेंट जॉब के लिए वो अप्लाई कर सके, गवर्नमेंट जॉब के एग्जाम्स दे सके। सो इसलिए मैंने उन्हें करते हुए देखा है। लेकिन आप जो भी चूज़ करो, आप फर्दर कुछ भी मतलब लाइक बीकॉम या BBA कुछ भी चूज़ करो, लेकिन उसके पीछे का एक मकसद होना चाहिए, दैट इज़ कि आप अपने आप को कहाँ देखना चाहते हो, आप क्या बनना चाहते हो। आप जो भी बनना चाहते हो, अगर वहाँ तक का रास्ता आपको कहता है कि बीकॉम चूज़ करना है तो बीकॉम चूज़ कर लो। अगर आपका रास्ता कहता है कि BBA चूज़ करना है तो BBA चूज़ करना। लेकिन आप अपने आप को किस प्लेस पर देखना चाहते हो, किस जगह पर जॉब करना चाहते हो, उसके बेस पर डिसाइड करो कि बीकॉम करना है या BBA करना है। समझ आ रही है मेरी बात? लाइक like, जैसे जनरली हम टीचिंग की बात करूँ, जैसे मैं टीचिंग की बात करती हूँ तो लोग बी कॉम एम कॉम करने के बाद बी एड करते हैं, कोई बी कॉम करने के बाद बी एड करता है, कोई बी कॉम या एम कॉम करने के बाद पी एच डी करता है। सो डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन है, क्योंकि उनको अपना टारगेट पता है कि हमें इस लाइन में जाने के लिए इस रास्ते से होकर जाना ज़रूरी है। तो आपको भी ये डिसाइड इस बेस पर करना है कि आप उसके बाद क्या करना चाहते हो, आप अपने आप को देखना कहाँ चाहते हो। बीकॉम करें, BBA करें, व्हाट द नेक्स्ट स्टेप। जब बीकॉम कर लोगे फिर आप सोचोगे कि अब क्या करना है। नहीं भाई, आज सोच लो कि आगे क्या करना है और उसका रास्ता क्या बीकॉम है या BBA है।
सो, आज आपको ये डिसाइड करना है कि आप उसके बाद क्या करोगे, क्योंकि तब भी फिर कंफ्यूज हो जाओगे कि क्या करें, उस समय पर भी फिर आपको कितने टाइम पीरियड तक खाली रहना पड़ेगा। तो इसलिए आज ये डिसीजन लो गाइस कि आपका क्या एम है, क्या आपने सोचा है, क्या बनने का सोचा है, टीचिंग लाइन में जाना है आपको, बिजनेस लाइन में जाना है, किसी भी लाइन में जाना है, और अगर उधर का रास्ता इनमें से होके गुजरता है तो आप वो करो, नहीं तो मत करो। लेकिन अगेन आपको अपने आप को प्रेफरेंस देनी है कि आप अपने आप को कहाँ देखते हो। अगर आप अपने आप को किसी बिजनेस लाइन में देखते हो तो ऑफकोर्स आपको BBA करनी है और एमबीए करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इस बेसिस पर डिसाइड करना है। आई होप गाइज आपको ये चीज़ समझ आए, क्योंकि मैं ये चाहती हूँ कि आप उस समय पर अपने माइंड को ना पजल करो और जितने लोग कुछ ना कुछ बोलते हैं हमें सुनना पड़ता है। आपको आपका एम है, आपको डिसाइड करना है। सो आप ही डिसाइड करो कि आप अपने आप को कहाँ देखना चाहते हो और उस बेस पे डिसाइड करो कि B.COM लें या BBA लें, हमारा कौन सा रास्ता हमें हमारे एम तक पहुँचाएगा, इस बेस पर डिसाइड करो। और अगर कोई भी क्वेरी है गाइज आप मेरे से इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। Thank you.